स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है Power. Power हम डिफाइन करते हैं, अगर मैं उसकी डेफिनेशन देखूं तो हमारे पास होता है work done, work done per unit time, यानी कि कितनी अमाउंट ऑफ Work जो है वो परफॉर्म हो रहा है किसी भी यूनिट टाइम में, जो कि आप नोट कर रहे हो। तो अगर इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखा जाए तो हम कैपिटल पी से डिनोट करेंगे, जो कि होगा work W divided by time, यानी कि कितना अमाउंट ऑफ Work किसी भी टाइम में परफॉर्म किया जा रहा है। अब इसकी एक एग्जांपल हम देखते हैं, तो हाँ, जिसमें मैंने क्या किया है कि मैंने, अ, दो जो है वो बटरफ्लाइज लिए हैं, ठीक है, और उन बटरफ्लाइज के पास जो है ये उनका एंड पॉइंट है, यानी कि जहाँ तक ये रीच करेंगी। तो यहाँ से जो इनका डिस्टेंस है और जितनी ये फोर्स अप्लाई कर रही हैं इस पॉइंट तक पहुँचने के लिए वो सेम है, यानी कि वो same amount of Work perform कर रही हैं। अगर फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ कि इसने जो है, इसको दूसरे कलर से लिख देती हूँ, अगर इसने मैं कहती हूँ ये डब्ल्यू वन है, इसने ten joule of Work perform किया तो इसने भी ten joule of Work perform किया, क्योंकि सेम डिस्टेंस और सेम फोर्स अप्लाई करके इस एंड पॉइंट तक रीच की है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये वाली बटरफ्लाई जो है ये कितना टाइम लगा रही है ये वाला काम करने में। अब इ-, इससे इस, इस जो हमने टाइम नोट किया है, यानी कि इसने जो है वो टेन सेकेंड्स लगाए हैं यहाँ इस एंड पॉइंट तक पहुंचने में, और इस बटरफ्लाई ने जो है वो ट्वेंटी सेकेंड्स लगाए हैं इस एंड पॉइंट तक पहुंचने में। अब हम इसी से ये जो हमने हमारी जो कैलकुलेशंस है इससे हम देखेंगे कि इन दोनों बटरफ्लाइज की कितनी कितनी Power है, यानी कि कितनी Power अटेन किया है इन्होंने। अगर बटरफ्लाई वन की देखूं तो पी वन उसकी Power मैं डिनोट कर देती हूँ, वो W one divided by T one होगी, यानी कि डब्ल्यू वन मेरे पास कितना है टेन जाउल्स, और, अ, टाइम कितना लिया उसने टेन सेकेंड्स, तो मेरे पास कितना आया, अ, Power कितनी आई मेरे पास वन जाउल्स पर सेकेंड, ठीक है। और पी टू अगर देखूं यानी कि इसकी, अ, सेकेंड बटरफ्लाई की जो Power आएगी वो क्या आएगी W two divided by T two, यानी कि वो कितनी आएगी टेन जाउल्स, क्योंकि सेम अमाउंट ऑफ Work कर रही है और लेकिन उसने उस पॉइंट तक पहुंचने में बीस सेकंड लगाए हैं, तो इसका मतलब है उसके पास जो आंसर आया one upon two joules per second आया। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ये वाला Power जो है यानी कि इस बटरफ्लाई ने वही अमाउंट ऑफ Work जो है वो ज़्यादा टाइम में किया, यानी कि बीस सेकंड लगाए हैं, और इस वाली ने वही काम जो है वो दस सेकंड में परफॉर्म कर लिया। इसका मतलब है इसकी Power ज़्यादा है और इसकी Power कम है, यानी कि पी टू जो है वो ज़्यादा आई है और पी वन जो है वो लेस आई है, कम आई है, ठीक है। अब इस ये इससे हमें ये पता चलता है कि Power जो है वो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए। अब हम देखते हैं कि Power के यूनिट्स क्या होंगे। अब Power जो है वो हमने W divided by T से डिनोट किया है, यानी कि इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन ये है, और Work जो है वो जाउल्स में मेजर किया जाता है और टाइम जो है वो सेकंड में मेजर किया जाता है, तो इसका जो यूनिट है वो जाउल्स पर सेकंड बनता है, और इसको हम कहते हैं वॉट, ये एक वॉट के बराबर होता है। अब अगर मैंने वन वॉट डिफाइन करना हो कि वन वॉट कितना होता है, तो मैं कहूँगी कि कोई भी बॉडी जो है अगर वन जाउल ऑफ Work कर रही हो वन सेकेंड में, तो हम कहेंगे कि उसके पास जो है वन वॉट Power है, उसके पास वन वॉट Power है।
इसके कुछ बिगर यूनिट्स भी होते हैं। बिगर यूनिट्स में हमारे पास जो जो यूज़ होते हैं बिगर यूनिट्स इसके, वो है हमारे पास one kilo watt one kilo watt which is equals to thousand वो थाउज़ेंड वॉट के बराबर होती है और एक हमारे पास एक और यूनिट है वन मेगा वाट यानी कि एम और फिर डब्ल्यू लिखते हैं हम। तो ये हमारे पास टेन की रेस पास सिक्स वॉट के बराबर होती है। लेकिन इसका एक और यूनिट भी है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, वो है one horse power. One horse power जो है वो बेसिकली किसके बराबर होती है? सेवन फोर्टी सिक्स वॉट के बराबर होती है। यानी कि इस इक्वेशन का क्या मतलब है कि अगर आप सेवन फोर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करें वन वॉट से तो वन हॉर्स पावर के बराबर आती है। और इसको जो है हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि इसको एच पी से भी डिनोट किया जाता है horse power H for horse and P for power वो हमारे पास सेवन फोर्टी सिक्स वॉट के बराबर आती है। यानी कि अगर आपने वॉट में कन्वर्ट आपने एच पी में कन्वर्ट करना हो, यानी कि वन हॉर्स पावर में कन्वर्ट करना हो तो आप सेवन फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे वॉट को and then you will get the answer in one horse power. तो इससे ये जो हमारे पास इक्वेशंस हैं बेसिकली इसके ज़रिए हम जो है वो Power को किसी भी मतलब कि मेगा किलो वाट में भी निकाल सकते हैं मेगा वाट में भी निकाल सकते हैं और हॉर्स पावर में निकाल सकते हैं। तो आज हमने ये सीखा है कि हम किसी Power जो है वो कैसे मेजर करते हैं कि अगर हमारे पास कोई भी बॉडी जो है कोई अमाउंट ऑफ Work कर रही है और हमें पता है कि उसने कितना टाइम लगाया है कोई भी काम करने में, तो हम बता सकते हैं कि उसके उसने उसके उसने इतनी Power है उसके पास, ठीक है, यानी कि work done per unit time.